नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मटर की फसल में पीला रतुआ रोग की रोकथाम कैसे करें। दोस्तों, यह जानकारी जो किसान भाई मटर की खेती करते हैं या इस साल मटर की खेती कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी होने वाली है। आइए इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, स्वागत है आपका सर्वप्रथम agricultureworld में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको खेती संबंधित सभी जानकारियाँ समय समय पर मिलती रहती हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों को शेयर ज़रूर करना। तो आइए जानते हैं मटर में पीला रतुआ रोग आने पर इसकी रोकथाम कैसे कर सकते हैं। मटर की फसल में इस रोग के कारण ज़मीन के ऊपर पौधे के सभी पत्तों पर हल्के से चमकदार पीले रंग के फफोले दिखाई देते हैं। पत्तियों की निचली सतह पर से ज़्यादा आपको ये धब्बे दिखाई देंगे। पत्तियां साथ ही मुरझाकर गिरने लग जाती हैं। धीरे धीरे हमारा मटर का पौधा सूख जाता है। दोस्तों, सर्वप्रथम बात करें इसका मृदा की तरफ हम कैसे बचाव कर सकते हैं। हमें फसल चक्र अपनाना चाहिए। इसके साथ ही रोग प्रतिरोधी किस्मों का चयन करना चाहिए। बीज को हमेशा उपचारित करके ही बुआई करनी चाहिए और रोगी पौधों को खेत से अलग करके बाहर जला दें और समय समय पर फसल की निगरानी अवश्य करें। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसके रासायनिक नियंत्रण के बारे में। मटर में पीला रतुआ रोग के रासायनिक नियंत्रण हम किस प्रकार से कर सकते हैं। इसके लिए दो सौ मिली प्रोपेकेनाजोल पच्चीस प्रतिशत ई सी को हम डेढ़ सौ लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर इसका प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव करें, या फिर हम चार सौ ग्राम मेनकोजेब पिचहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी को डेढ़ सौ लीटर पानी के हिसाब से घोलकर प्रति एकड़ में इसका छिड़काव करें। इस प्रकार से हम अपने मटर की फसल में पीला रतुआ रोग की रोकथाम कर सकते हैं, अर्थात इस पर नियंत्रण कर सकते हैं। दोस्तों, जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अन्य किसान भाइयों को भी शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।